नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। सूर्य भगवान को जल लगभग हर कोई अर्पित करता है, शायद ही कोई ऐसा होगा जो अर्पित ना करता हो। अगर आपके घर में 12 साल से छोटे उम्र के बच्चे हैं तो उन्हें सूर्य को जल अर्पित कराने का अभ्यास कराइए या फिर सूर्य की रोशनी में दो मिनट ही सही जरूर बिठाइए सुबह सुबह। ऐसा करने से आपके बच्चे का यादाश्त मजबूत होता है। दोस्तों, सूर्य को जल किन्हें अर्पित करना चाहिए और अर्पित करने का क्या तरीका है और वो कौन सा मंत्र है जिन्हें बोल, बोलने के साथ अगर सूर्य को आप जल अर्पित करते हैं तो इसके ज़्यादा फल आपको मिलते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भगवान सूर्य के उदय होते ही संपूर्ण जगत का अंधकार नष्ट हो जाता है और चारों ओर प्रकाश फैलाता है। हमारे शरीर में, मन में फुर्ती सी आ जाती है, उमंग सी आ जाती है और नियमित रूप से अगर हम भगवान सूर्य को जल अर्पित करते हैं तो हमारी बुद्धि तेज होती है, हमारा बल, हमारा तेज, हमारा पराक्रम, मान सम्मान, यश और सरकार से लाभ जैसी चीज़ें बहुत आसानी से मिलती है। सबसे पहले तो ये जान लें, सुबह सुबह सूर्योदय के पहले ही अगर आप उठने का अभ्यास करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, वरना आजकल थोड़ा सा टाइम टेबल चेंज हो गया है, थोड़ा लेट भी होता है, कोई दिक्कत नहीं है। सूर्य भगवान को स्नान वगैरह करके साफ सुथरे कपड़े पहन लें। तांबे के लोटे में जल, पवित्र जल, जरूरी नहीं है कि गंगा जल, प्लेन वाटर आप लीजिए। अगर आप तांबे का लोटा से जल अर्पित करते हैं तो जल में मिश्री मत डालिएगा, क्योंकि तांबे के बर्तन में मीठी वस्तु नहीं डाली जाती। आप हाथ में ही रख लीजिए। अब भगवान सूर्य को जल अर्पित करें और वहीं पे मिश्री रख दें या गुड़ रख दें। ऐसा करने से मंगल दोष शांत होता है। और मंगल अगर दोष नहीं भी है तो मंगल की जो शुभता है वो बढ़ जाती है। पूर्व दिशा में अगर भगवान सूर्य उगते आ रहे हैं, सुबह सुबह अर्पित कर रहे हैं, तो पूर्व दिशा की ओर ही अपना मुख करके अर्पित करेंगे। और अगर भगवान सूर्य के दिशा चेंज हो गया है तो आप सूर्य को देखते हुए अपने फेस से, माथे से ऊपर की ओर हाथ करें और फिर जल अर्पित करें दोनों हाथ से लोटे को पकड़ के। धीरे धीरे अर्पित करेंगे, एकदम से नहीं ढाल देना है। और सूर्य को अर्घ देने के समय आपको मंत्र भी जपना है। वैसे एक मंत्र जा चुका है, दूसरी मंत्र, हाँ, ओम ए ही सूर्य सहस्त्रांशो तेजोरा से जगतपते अनुकंपये माम भक्तया गृहणार्थं दिवाकर। और एक दूसरा मंत्र जो पहले ही निकल चुका है, हम आपको बता दें, ओम ह्रीं ह्रीं सूर्याय सहस्त्र किरणाय मनोवांछित फलम देहि देहि स्वाहा।
इन मंत्रों का कम से कम तीन बार या ग्यारह बार आप जप कीजिएगा। सूर्य को जल अर्पित करने के साथ ही करते रहिए, उसके बाद भी कर सकते हैं। इसके बाद आप चाहें तो हाथ की अंजुरी में जल लेकर अपने चारों ओर भी छिड़क सकते हैं। और जहाँ पर आपने खड़े होकर भगवान सूर्य को जल अर्पित किया, मंत्र पढ़ा, वहीं पर खड़े खड़े तीन बार घूमकर परिक्रमा करें क्लॉकवाइज। अगर आपको लगता है मंगल की ज़्यादा समस्या है आपकी कुंडली में, परेशानी ज़्यादा है, चोट चपेट, एक्सीडेंट जैसी संभावनाएँ हैं, तब भगवान सूर्य के सामने यानी जल अर्पित करने के बाद वहीं पर खड़े होकर एक बार हनुमान चालीसा पढ़ें। इससे जीवन की तमाम परेशानियाँ दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर आपका गुरु गड़बड़ है, शादी विवाह होने में बहुत परेशानी आ रही है, विवाह तय नहीं हो पा रहा, बृहस्पति गड़बड़ है, वैवाहिक जीवन में परेशानी है, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में सूर्य भगवान को जो आप जल अर्पित करेंगे उसमें एक चुटकी हल्दी डालकर फिर भगवान सूर्य को जल अर्पित करें और लोटे के बगल में जो हल्दी लगी हुई रह जाए उससे खुद को तिलक करें। ऐसा करने से आपका गुरु बृहस्पति मजबूत होता है और वैवाहिक जीवन की समस्या दूर होती है या फिर विवाह में आने वाली बाधाएं दूर हो जाती हैं। अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की समस्या है, तब क्या करेंगे? तब भगवान सूर्य को जब भी जल अर्पित कीजिए उस लोटे में एक चुटकी रोली, एक प्रकार की कुमकुम जिसे कहते हैं, सिंदूर नहीं, वो रोली आता है तिलक के लिए, डालकर फिर भगवान सूर्य को अर्घ दें और लोटे के बगल में जो रोली लगी हुई है उससे खुद को तिलक कर लें। ऐसा करने से आपका स्वास्थ्य उत्तम बना रहता है। भगवान सूर्य को जल देते समय अगर आप यूं ही नित्य दिन नित्य रोजमर्रा की लाइफ में अगर आप जल अर्पित करते हैं तो उस जल में थोड़े से अक्षत यानी बिना टूटा हुआ चावल और पुष्प डालकर अगर आप सूर्य का मंत्र जपते हुए जल अर्पित करते हैं तो इसका फल भी आपको उतना ही मिलता है और जीवन में मान सम्मान वाला पार्ट बढ़ जाता है, सूर्य मजबूत हो जाता है। और हमेशा ही ध्यान दीजिएगा, जल अर्पित करते समय आपका हाथ आपके सिर से ऊपर होना चाहिए, दोनों हाथ, जैसे सूर्य की सातों किरणें शरीर पर पड़ रही हो, उस जल के जल से छनते हुए धीरे धीरे जल अर्पित करना है। और ऐसा करने से आपका नौ ग्रह भी शांत हो जाता है। लेकिन तीन परिक्रमा करना मत भूलिएगा, ये बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, भूल कर भी भगवान सूर्य को जल देने के लिए चांदी, प्लास्टिक या शीशे के बर्तन का यूज ना करें।
सबसे अच्छा तांबा होता है, नहीं तो पीतल के बर्तन से भी अर्पित कर सकते हैं। भगवान सूर्य को जल अर्पित करने से, वैसे तो लोग क्या करते हैं, लोटे में गुड़ चावल सब कुछ डाल लेते हैं, लेकिन देखिए अगर तांबा का लोटा है तो मीठी चीज़ें नहीं डालेंगे, हाथ में रखेंगे। अगर पीतल का लोटा है तब उसमें गुड़ डाल देंगे। हाँ, सब आप चाहें तो सब कुछ डालकर अर्पित कर सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे हमारे विद्वान नहीं मानते इन चीज़ों को, लेकिन ग्रहों को मजबूत करने के लिए उसी अनुसार आप पूजा करें तो कृपा ज़्यादा अच्छे तरीके से मिलती है। अगर सूर्य की कृपा हो जाए तो जीवन में तमाम जो बाधाएं हैं आपके जॉब संबंधी, व्यवसाय संबंधी, कार्य संबंधी, वो दूर होते हैं और धन की प्राप्ति के योग भी बनते हैं। तमाम ग्रह जो नकारात्मक प्रभाव दे रहे थे कभी, वो कभी की बात हो जाएगी, यानी सब कुछ शुभ, सुकून और शांति भरा रहेगा। घर में खुशियां आएंगी, आपका व्यापार, काम धंधा सब कुछ बहुत अच्छा चलेगा, आपका स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा, क्योंकि सुबह सुबह सूर्य का दर्शन करने से विटामिन डी की कमी भी पूरी होती है। और सुबह सुबह अगर आप प्राणायाम करते हैं अर्ली मॉर्निंग सूर्य की रोशनी में, तो इसके बहुत सारे लाभ हैं, ये तो आपको पता ही है। अगर आपको लगता है ये सभी मंत्र बहुत भारी हैं, तब ऐसे में गायत्री मंत्र पढ़ते हुए भी भगवान सूर्य को जल अर्पित किया जा सकता है। और वो मंत्र है ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अगर जीवन में ज़्यादा परेशानी हो तब ऐसे में रविवार के दिन अदरक और सरसों के तेल का प्रयोग ना करें और रविवार के दोपहर में आप कुछ भी खाइए, मीठा वगैरह खा सकते हैं, पर रात में आप खाना खा लीजिएगा। तो दोस्तों, छोटे-छोटे उपाय जीवन में खुशियाँ ला सकती हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।